नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Synergy Ias Academy के ऑफिशियल यूट्यूब चैनल पर। मैं आपका दोस्त राही मेहता आपके लिए फिर एक HCS के रिगार्डिंग इंपॉर्टेंट वीडियो लेकर हाजिर हुआ हूं। जैसा कि हमने पिछली वीडियो में बात की थी कि HCS के पिछले साल के प्रीलिम्स के पेपर के अंदर काफ़ी सारे ऐसे क्वेश्चन पूछे गए थे जो कि करंट अफेयर बेस्ड थे और उसके साथ ही करंट अफेयर में भी जो लोकेशन बेस्ड क्वेश्चन थे वो काफ़ी पूछे गए थे। लगभग नौ क्वेश्चन ऐसे थे जो specifically world geography, regional geography से डील करते थे और कई सारी ऐसी लोकेशंस जो न्यूज़ में चल रही थी उनके रिगार्डिंग HCS ने प्रीलिम्स के एग्जाम में काफ़ी अच्छे क्वेश्चन, काफ़ी स्पेसिफिक क्वेश्चन जो थे वो पूछे थे। उसी के रिगार्डिंग पिछली वीडियो के अंदर हमने कई सारी ऐसी लोकेशंस जो न्यूज़ में चल रही थी उनको डिस्कस किया था। उसी वीडियो को कंटिन्यू करते हुए आज हम जो रिमेनिंग लोकेशंस जो न्यूज़ में चल रही हैं पिछले एक साल के अंदर उनको हम डिटेल के अंदर इस वीडियो के अंदर कवर करेंगे। यह वीडियो आपका HCS prelims के रिगार्डिंग काफ़ी महत्वपूर्ण वीडियो रहेगा, तो मैं आशा करता हूं कि आप इस वीडियो को अंत तक देखेंगे और इस वीडियो से काफ़ी ज़्यादा इन्फॉर्मेशन आप गेन कर सकेंगे। ठीक है दोस्तों, तो हम अपनी पहली लोकेशन की तरफ चलते हैं। पहली लोकेशन है हमारी आज की स्ट्रोम्बोली वोल्केनोस। पिछले साल भी या उससे पिछले साल भी HCS ने वोल्केनोस की लोकेशन के ऊपर सवाल पूछा था। इस साल स्ट्रोम्बोली वोल्केनो जो कि इटली के अंदर सिचुएटेड एक वोल्केनो है, यह अभी रिसेंटली इरप्ट हुआ है, इसके चलते यह लोकेशन जो है वो काफी करंट, काफी न्यूज के अंदर चर्चित थी। स्ट्रोम्बोली वोल्केनो जो है यह इटली के सिसिली आइलैंड के पास मौजूद है, जो कि टायरेनियन सी को लगता है। एक बार हम इसको मैप में देख लें अगर, तो ये रहा आपका इटली का मैप और यहाँ पर ये जो आइलैंड है, this island is known as island of Sicilia या फिर सिसिली आइलैंड। ये पूरा इटली का मैप, इटली एक पूरा पेनिनसुला है। एक तरफ इटली के एड्रियाटिक सी है, एक तरफ इटली के टायरेनियन सी है, एक तरफ इटली के आयोनियन सी है। Tyrrhenian Sea, Adriatic Sea and Ionian Sea. इन्हीं Tyrrhenian Sea and Ionian Sea के बीच में मौजूद है सिसिली आइलैंड और सिसिली आइलैंड के ऊपर मौजूद है स्ट्रोम्बोली वोल्केनो, जो अभी रिसेंटली इरप्ट हुआ है, इटली के अंदर इरप्ट हुआ है। ठीक है दोस्तों, इसके अलावा इटली के अंदर और भी कुछ इंपॉर्टेंट वोल्केनोज मौजूद हैं, जैसे कि माउंट एटना इटली का ही एक वोल्केनो है, माउंट विसुवियस इटली का ही एक वोल्केनो है एंड माउंट स्ट्रोम्बोली। ये इंपॉर्टेंट वोल्केनोज हैं जो इटली, इटालियन पेनिनसुला या फिर इटली कंट्री के अंदर मौजूद हैं। ठीक है दोस्तों, इसके साथ साथ इटली के ऊपर पिछले साल एक टाइबर रिवर के ऊपर क्वेश्चन पूछा गया था। टाइबर रिवर जो है वो इटली के अंदर फ्लो करती है, जो कि टायरेनियन सी के अंदर अपना डेल्टा क्रिएट करती है। ठीक है दोस्तों, तो उसी से रिलेटेड एक और चीज जो थी वो करंट में चल रही थी, जिसको भी हमने डिस्कस किया, जिसका नाम है स्ट्रोम्बोली वोल्केनोस। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट टॉपिक जो है हमारा वो है वेस्ट जावा। नेक्स्ट जो चीज करंट में चल रही है, नेक्स्ट जो लोकेशन करंट में चल रही है उसका नाम है वेस्ट जावा। रिसेंटली यहाँ पर एक 5.4 रिक्टर स्केल का अर्थक्वेक अकर हुआ है, जिसके चलते वेस्ट जावा जो है वो काफी चर्चित रहा, काफी न्यूज में रहा। वेस्ट जावा इंडोनेशियन कंट्री का पार्ट है।
और हम जानते हैं कि इंडोनेशिया एक आइलैंड कंट्री है, वह साउथ ईस्ट एशिया के अंदर मौजूद है। उसी साउथ ईस्ट एशियन कंट्री के अंदर ये पूरा का पूरा आपका साउथ ईस्ट एशिया का मैप, ठीक है, इसके अंदर ये जो पोर्शन है ये इंडोनेशिया का पोर्शन है। इसी इंडोनेशिया के अंदर यहाँ पर मौजूद है जावा, जावा आइलैंड। इस जावा आइलैंड का जो वेस्टर्न प्रोविंस है, जो वेस्टर्न पार्ट है, उसको हम इंडोनेशिया के वेस्ट जावन प्रोविंस के नाम से जानते हैं, जहां पर रिसेंटली अभी अर्थक्वेक अकर हुआ था, जिसके चलते यह लोकेशन करंट में है। तो इसके साथ इसकी आसपास की रिलेटेड इंफॉर्मेशन भी हम देख ही लेते हैं। तो दोस्तों इंडोनेशिया जो है वह साउथ में इंडोनेशिया के इंडियन ओशियन पड़ता है, इसके साथ साथ इंडोनेशिया के नॉर्थ में साउथ चाइना सी पड़ता है। इसी प्रकार से जो इंडोनेशिया ब्रुनेई नाम का एक जो आइलैंड है, ब्रुनेई और जावा के बीच में जावा सी लोकेटेड है। इसके साथ ही स्ट्रेट ऑफ मलक्का, यहाँ पर स्ट्रेट ऑफ मलक्का लोकेटेड है, जो कि मलाया पेनिनसुला को सुमात्रन आइलैंड से सेपरेट करती है एवं अंडमान सी को जावा सी से या अंडमान सी को साउथ चाइना सी से कनेक्ट करने का काम करती है। इसी प्रकार से यहाँ पर सुंदा स्ट्रेट भी मौजूद है। सुंदा स्ट्रेट भी इंडोनेशिया में ही है, जो कि सुमात्रन आइलैंड और जावन आइलैंड को सेपरेट करती है एंड, एंड जावा सी को इंडियन ओशियन से कनेक्ट करने का काम करती है। तो इसके साथ साथ कई सारी और कंट्रीज भी मौजूद है साउथ ईस्ट एशिया के अंदर, जैसे कि वियतनाम, जैसे कि थाईलैंड, जैसे कि लाओस, जैसे कि कंबोडिया। ये सभी कंट्रीज जो हैं ये साउथ ईस्ट एशिया का पार्ट है। उसके साथ साथ यह एशियान नाम के एक ग्रुप का, एक रीजनल ग्रुप का भी यह सभी कंट्रीज पार्ट रहेंगी। फिलीपाइंस भी इनमें से एक है। टोटल दस कंट्रीज हैं ये, <coughs> जिसमें से इंडोनेशिया जो है यह टेक्टोनिकली एक्टिव रीजन के ऊपर मौजूद है। यहाँ पर Indo Australian plate and Eurasian plate की आपस में कन्वर्जेंस चल रही है, जिसके चलते एक बहुत ही स्ट्रॉन्ग वोल्केनिक रीजन यहाँ पर मौजूद है, एक बहुत ही स्ट्रॉन्ग वोल्केनिक बेल्ट यहाँ पर मौजूद है, जिसके चलते लगातार यहाँ पर वोल्केनोज जो हैं वो अकर होते रहते हैं। यह पैसिफिक रिंग ऑफ फायर का भी पार्ट रहेगा, जिसके चलते यहाँ पर काफी ज्यादा अर्थक्वेक जो है हमें समय समय पर देखने को मिलते हैं। तो फिलहाल हमने देखा जावा, हमने देखा स्ट्रेट ऑफ मलक्का, हमने देखा सुंदा स्ट्रेट और इनसे रिलेटेड कुछ और इंपॉर्टेंट फैक्ट्स। अब चलते हैं हमारी नेक्स्ट लोकेशन के ऊपर। नेक्स्ट लोकेशन रहेगी हमारी कामचटका पेनिनसुला। पिछली बार HCS के प्रीलिम्स के अंदर कामचटका पेनिनसुला के ऊपर सवाल भी पूछा गया था। इस बार कामचटका पेनिनसुला के अंदर दो वोल्केनोज जो हैं उनका विस्फोट हुआ है, जिसके चलते यह दोबारा लोकेशन के अंदर, ये दोबारा न्यूज के अंदर आई है लोकेशन। कामचटका पेनिनसुला भी ring of fire, Pacific ring of fire का पार्ट रहेगा। कामचटका पेनिनसुला जो है आपका, this is Kamchatka peninsula of Russia. ये कामचटका पेनिनसुला जो है यह इसके वेस्ट में मौजूद है सी ऑफ ओखोत्स्क और इसके ईस्ट में मौजूद है पैसिफिक ओशियन और इसके साउथ में मौजूद है एक आइलैंड की चेन जिसका नाम है क्यूराइल आइलैंड। और ये क्यूराइल आइलैंड जो है ये जापान और रशिया के बीच में डिस्प्यूटेड आइलैंड है। इनमें से कुछ आइलैंड रशिया के कंट्रोल में है और कुछ एक छोटे मोटे आइलैंड जो है वो जापान के कंट्रोल में है। दोनों ही इन आइलैंड्स को अपने लिए क्लेम करते हैं और ये सारा लार्जर पैसिफिक ओशियन का पार्ट रहेगा। उसी लार्जर पैसिफिक ओशियन के अंदर एक छोटा सा सी है जिसका नाम है सी ऑफ ओखोत्स्क और रशिया का पार्ट रहेगा कामचटका पेनिनसुला और उसके साउथ में रहेंगे क्यूराइल आइलैंड और उसके साउथ में रहेंगे जापानीज आइलैंड। जापानीज आइलैंड में भी काफी ज्यादा कह लो कि यहाँ पर मौजूद है सी ऑफ जापान जो जापानीज आइलैंड के वेस्ट में मौजूद रहेगा और जापानीज आइलैंड के ईस्ट में मौजूद रहेगा हमारा नॉर्थ पैसिफिक ओशियन। ठीक है, इसके साथ यहाँ पर सखालिन आइलैंड भी मौजूद है, यह भी रशिया का पार्ट है। सखालिन आइलैंड भी रशिया एवं जापान के बीच में डिस्प्यूटेड आइलैंड है। ठीक है दोस्तों, तो ये रहेगी आपके कामचटका पेनिनसुला की जियोग्राफी। इसके साथ साथ मोना लाओ वोल्केनो, मोना लाओ वोल्केनो जो है वो दुनिया का लार्जेस्ट एक्टिव वोल्केनो है। अगर हम समुद्र के तल से मोना लाओ वोल्केनो की हाइट को मेजर करना स्टार्ट करें तो यह लगभग 10 मील ऊंचा हो जाएगा, यानी कि यह माउंट एवरेस्ट से भी ऊंचा हो जाएगा। परंतु माउंट एवरेस्ट या दूसरे पहाड़ों की ऊंचाई जो है हम मीन सी लेवल से मेजर करते हैं, इसीलिए माउंट लोआ वोल्केनो को हम दुनिया का सबसे ऊंचा माउंटेन नहीं बोलते हैं, क्योंकि इसकी हाइट हम समुद्र के तल से अगर मेजर करें तो यह 10 मील रहेगी, परंतु समुद्र के मीन सी लेवल से अगर हम इसको मेजर करें तो ये कुछ 100 मीटर के आसपास ही इसकी हाइट रहेगी, जिसके चलते माउंट एवरेस्ट से ये नीचे है, इसलिए। बट अदरवाइज दुनिया का सबसे लार्जेस्ट वोल्केनो यह रहेगा, सबसे लार्जेस्ट वोल्केनो। और कहां पर मौजूद है? यह हवाई आइलैंड पर मौजूद है। अब हवाई आइलैंड दोस्तों कहां पर है? हवाई आइलैंड यूएसए का पार्ट है। यूएसए के साथ जो पैसिफिक ओशियन लगता है उस पैसिफिक ओशियन के अंदर मौजूद है हवाईयन आइलैंड। ठीक है दोस्तों, तो ये इक्वेटर के नॉर्थ में रहेंगे और काफी बड़ी टूरिस्ट अट्रैक्शन है। दुनिया भर से लोग जो है वो हवाईयन आइलैंड घूमने जाते हैं और इस हवाईयन आइलैंड का लगभग 51%, लगभग 51% एरिया जो है वो माउंट लाउ जो वोल्केनो है, जो माउंट लोआ वोल्केनो है, वही इसका 51% एरिया जो है वो कवर भी करता है। ठीक है दोस्तों, आगे चलते हैं। नेक्स्ट हमारी लोकेशन रहेगी ट्राइटन आइलैंड। अब हम डिस्कस करेंगे ऐसे आइलैंड्स जो काफी करंट में चल रहे हैं, तो उनमें से पहला आइलैंड रहेगा ट्राइटन आइलैंड। ट्राइटन आइलैंड जो है वह साउथ चाइना सी के अंदर मौजूद है। यह करंट में इसलिए आया है क्योंकि रिसेंटली चाइना ने इस ट्राइटन आइलैंड के ऊपर एक बेस, एक एयर स्ट्रिप बनाने का काम किया है। सैटेलाइट से हमने इमेजेस क्लिक करी हैं, नासा ने या यूएस की कई सारी एजेंसीज ने इन इमेजेस को क्लिक किया है। Triton island South China Sea में सिचुएटेड एक आइलैंड है।
जिस आइलैंड के ऊपर, यहाँ पर देखिए, इस आइलैंड के ऊपर चाइना ने इस आर्टिफिशियल आइलैंड भी इसके साथ डेवलप किया और उसके साथ साथ एक एयर स्ट्रिप भी डेवलप की है, जिसके चलते चाइना जो है वह साउथ चाइना सी के अंदर अपना दबदबा जो है वो बढ़ाने की कोशिश कर रहा है। और जैसे कि हम जानते हैं कि साउथ चाइना सी जो है वो काफी ज्यादा डिस्प्यूटेड है। चाइना यहाँ पर नाइन डैश लाइन को क्लेम करता है, जो वो नाइन डैश लाइन एक इमेजिनरी लाइन जो है वो चाइना ने यहाँ पर ड्रॉ करके रखी हुई है, जिसके चलते चाइना का कहना है कि लगभग लगभग पूरे के पूरे साउथ चाइना सी का 90% एरिया जो है वो चाइना को बिलोंग करता है। इसके चलते इस साउथ चाइना सी में मौजूद जितने भी आइलैंड्स हैं, चाइना वहाँ पर लगातार इंटरफेरेंस करने की कोशिश कर रहा है और उन आइलैंड्स को क्लेम करने की कोशिश कर रहा है ताकि दूसरी कंट्रीज के क्लेम को वहाँ पर हल्का किया जा सके। इसी के चलते ट्राइटन नाम के एक आइलैंड के ऊपर चाइना ने अभी निर्माण करना शुरू किया है, जिसके चलते यह करंट में आया है। इसके साथ साथ पार्सल्स आइलैंड, यह भी साउथ चाइना सी के अंदर मौजूद है। स्पार्टली आइलैंड, यह भी साउथ चाइना सी के अंदर मौजूद है। एंड स्कारबोरो रीफ, यह भी साउथ चाइना सी में ही मौजूद है। सबसे उत्तर में रहेगा आपका पार्सल्स आइलैंड, उसके मध्य में रहेगा, उसके साउथ में थोड़ा रहेगा स्कारबोरो रीफ और उसके साउथ में रहेगा स्पार्टली आइलैंड, और पार्सल आइलैंड के थोड़ा वेस्ट में रहेगा ट्राइटन आइलैंड जो अभी करंट में चल रहा है। ठीक है दोस्तों, तो यह साउथ चाइना सी और उसमें मौजूद आपका ट्राइटन आइलैंड। नेक्स्ट आइलैंड जो हमारा करंट में है वो है आइलैंड ऑफ रम, जो कि यूके के अंदर सिचुएटेड है। इस आइलैंड ऑफ रम की जाँच जो है, इस पर मिलने वाले पत्थरों की, रॉक्स की जाँच जो है वो नासा और यूरोपियन स्पेस एजेंसी कर रही है, जिसके चलते यह करंट में आया। जो आइलैंड ऑफ रम है यह आपके यूके के नॉर्थ में सिचुएटेड है। लगभग यहाँ पर ये जो आइलैंड है यह है आइलैंड ऑफ रम, जो यूके के नॉर्थ और हल्का सा वेस्ट में सिचुएटेड रहेगा। इस आइलैंड पर मिलने वाले रॉक्स की जाँच जो है वह नासा और यूरोपियन स्पेस एजेंसी कर रही है, जिसके चलते यह चर्चित हुआ। इसके साथ साथ अगर हम यूरो यूनाइटेड किंगडम या फिर ब्रिटिश आइल्स की भी अगर एक बार जियोग्राफी देखें तो ब्रिटिश आइल्स के नॉर्थ में है अटलांटिक ओशियन, ब्रिटिश आइल्स के साउथ में है इंग्लिश चैनल, इसके साथ साथ ब्रिटिश आइल्स के वेस्ट में है आयरिश सी, और इसके साथ साथ जो ब्रिटिश आइलैंड है इसमें एक जो कंट्री का नाम है वो है इंग्लैंड, और ऊपर है इसके स्कॉटलैंड, और यहाँ वेस्ट में है इसके वेल्स। जो यूनाइटेड किंगडम है उसको हम बोलते हैं United Kingdom of Great Britain and Northern Ireland, जिसके अंदर वेल्स, इंग्लैंड, स्कॉटलैंड और ये जो आपका मौजूद है नॉर्दर्न आयरलैंड, सॉरी ये जो आपका मौजूद है नॉर्दर्न आयरलैंड, ये सब पार्ट है यूनाइटेड किंगडम का। उसी यूनाइटेड किंगडम का जिसके अंदर मौजूद है आइलैंड ऑफ रम, जो कि अभी करंट में चल रहा है। मैं दोबारा बोल दूं, यूनाइटेड किंगडम का पूरा नाम है United Kingdom of Great Britain and Northern Ireland, जिसका पार्ट वेल्स, जिसका पार्ट इंग्लैंड, जिसका पार्ट स्कॉटलैंड और जिसका पार्ट नॉर्दर्न आयरलैंड भी मौजूद है। आयरलैंड एक सेपरेट कंट्री है, आयरलैंड एक अलग कंट्री है। उसके नदर्न हिस्सा, उसका जो नदर्न हिस्सा है उसको नदर्न आइलैंड के नाम से जाना जाता है, जो कि यूनाइटेड किंगडम का पार्ट है। जो बचा हुआ आयरलैंड है वो एक इंडिपेंडेंट सेपरेट कंट्री है। ठीक है दोस्तों, अगली लोकेशन पर चलते हैं। हमारी नेक्स्ट लोकेशन रहेगी हमारी वखारी व्हाइट आइलैंड। अभी रिसेंटली वखारी व्हाइट आइलैंड के अंदर मौजूद जो वोल्केनो है वो भी विस्फोट हुआ। वखारी व्हाइट आइलैंड जो है हमारा, वह मौजूद है हमारे न्यूजीलैंड के अंदर, लगभग यहां पर है हमारा वखारी व्हाइट आइलैंड। न्यूजीलैंड के दो मेजर आइलैंड्स हैं। अगर हम न्यूजीलैंड की ज्योग्राफी की बात करें तो न्यूजीलैंड के एक आइलैंड, नदर्न आइलैंड को नदर्न आइलैंड और सदर्न आइलैंड को सदर्न आइलैंड बोला जाता है। सीधा सीधा सा ही नाम है इनका। और इन आइलैंड्स के अंदर मौजूद है कैंटरबरी प्लेन्स, जो कि टेम्परेट ग्रासलैंड्स के एग्जाम्पल हैं। यही टेम्परेट ग्रासलैंड्स हमको यूके और सॉरी टेम्परेट आइलैंड्स, ये टेम्परेट रीजन जो है हमारा सेंट्रल एशिया का, वहां पर देखने को मिलते हैं, ऑस्ट्रेलिया में भी देखने को मिलते हैं और न्यूजीलैंड में देखने को भी मिलते हैं, जिनको हम स्टेपीज के नाम से भी जानते हैं, जो कि बहुत ही न्यूट्रिशियस ग्रासलैंड्स हैं, जिनके चलते यहाँ पर बहुत भारी मात्रा में डेयरी फार्मिंग की जाती है। ठीक है दोस्तों, तो यह है वखारी आइलैंड जो न्यूजीलैंड के नॉर्थ में मौजूद है, जहां पर रिसेंटली एक वोल्केनो का विस्फोट हुआ, जिसके चलते यह भी करंट में है। इसके बाद नेक्स्ट हमारा रहेगा सोलोमन आइलैंड। सोलोमन आइलैंड जो है वो पैसिफिक ओशियन के अंदर मौजूद एक ऐसे आइलैंड्स हैं जिनके जिन, जिनके कुछ डॉक्यूमेंट्स के लीक होने के चलते हमको यह पता लगा कि सोलोमन आइलैंड ने चाइनीज सरकार के साथ एक डील साइन करी है, जिसके चलते चाइनीज नेवी जो है वो सोलोमन आइलैंड के वाटर्स के अंदर लगातार गश्त लगाने के लिए जा सकती है, जिसके चलते सोलोमन आइलैंड जो है वो न्यूज में आ गया। तो सोलोमन आइलैंड कहां पर मौजूद है? पैसिफिक ओशियन, ऑस्ट्रेलिया का थोड़ा सा ईस्टर्न हिस्सा, यहां पर मौजूद रहेंगे सोलोमन आइलैंड, जिनके वेस्ट में है पपुआ न्यू गिनी और जिनके साउथ में मौजूद है वना वनुआतु आइलैंड, वनुआतु आइलैंड, ठीक है जी। और इसके ईस्ट में मौजूद है फिजी, ठीक है, और इसके नॉर्थ में मौजूद है फेडरेटेड स्टेट्स ऑफ माइक्रोनेशिया, ठीक है। अगर हम इन आइलैंड्स की एक बार फिर से जियोग्राफी देखें तो सोलोमन आइलैंड बिल्कुल सेंटर में मौजूद है। सोलोमन आइलैंड के वेस्ट में है Papua New Guinea, Papua New Guinea के नॉर्थ में है माइक्रोनेशिया। माइक्रोनेशिया एक सिक्स सिक्स हंड्रेड आइलैंड की ग्रुप की कंट्री है, ठीक है जी। फिर सोलोमन आइलैंड के साउथ में मौजूद है वनु वनुआतु, और इसी के साथ ही सोलोमन आइलैंड के थोड़ा सा साउथ ईस्ट में मौजूद है फिजी नाम की कंट्री, ठीक है दोस्तों। और ये सभी पैसिफिक ओशियन का पार्ट है, और पैसिफिक ओशियन के अंदर इसके अलावा और भी कई सारे आइलैंड्स मौजूद हैं। उसी के अंदर जो आइलैंड था हवाई, उसको अभी हमने पिछली स्लाइड के अंदर कुछ डिस्कस भी किया था।
Next Tuscan archipelago. Tuscan archipelago जो है वह अपने एनवायरनमेंट के लिए वहां पर मिलने वाले जो सी ग्रास मिडोज है उसके लिए चर्चा में आया। ऐसा माना वैज्ञानिकों ने कि टस्कन आर्किपेलागोज में मिलने वाली यह जो सी ग्रास है ये ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट के मुकाबले लगभग 35 गुना ज्यादा कार्बन को अपने अंदर कैप्चर कर सकती है, जिसके चलते आने वाले समय में क्लाइमेट चेंज की रोकथाम के लिए, कार्बन सिक्वेस्ट्रेशन के लिए इन सी ग्रास का इस्तेमाल किया जा सकता है। बट ये टस्कन आर्किपेलागो मौजूद कहां पर है दोस्तों? टस्कन आर्किपेलागो जो है वह इटली के टाइरेनियन सी के अंदर मौजूद है। लिगुरियन सी और टाइरेनियन सी के बीच में पड़ता हुआ जो इलाका है, ये काफी सारे आइलैंड यहाँ पर हैं। ये सभी आइलैंड जो हैं ये टस्कन आर्किपेलागो का पार्ट रहेंगे। ठीक है, टस्कन आर्किपेलागो जो है वो इटली का ही पार्ट है, इटली के वेस्ट में पड़ता है। इटली के वेस्ट में एक प्रोविंस है जिसका नाम है टस्कनी। टस्कनी के नाम से ही इन सभी आइलैंड्स का नाम रखा गया। कलेक्टिवली इनको हम टस्कन आर्किपेलागो के नाम से जानते हैं, जो कि इटली के वेस्ट में मौजूद ओशियन में बसे हुए हैं। नेक्स्ट रहेंगे हमारे कच्छल आइलैंड। कच्छल आइलैंड जो है वो निकोबार आइलैंड का पार्ट है। अभी यूनाइटेड स्टेट्स के national aeronautics and space administration ने हमको बताया कि कच्छल आइलैंड के अंदर मिलने वाले जो मैंग्रोव फॉरेस्ट हैं उनका कवर जो है वो लगातार कम हो रहा है, जिसके चलते यह भी चर्चा में आए। कल वाली वीडियो के अंदर हमने अंडमान निकोबार की जियोग्राफी के बारे में भी अच्छे से जाना था। इन्हीं अंडमान निकोबार के अंदर ही मौजूद है हमारे कच्छल आइलैंड। यहाँ पर निकोबार ग्रुप का पार्ट है ये। ये कार निकोबार के साउथ में, लिटिल निकोबार के नॉर्थ में, यानी कि कार निकोबार एवं लिटिल निकोबार नामक दो आइलैंड्स के बीच में मौजूद है कच्छल आइलैंड। ठीक है दोस्तों, जो कि बे ऑफ बंगाल का पार्ट है। नेक्स्ट चलते हैं आगे। नेक्स्ट रहेंगे गैलापागोस आइलैंड। गैलापागोस आइलैंड जो है यह इक्वेडोर का पार्ट है। इक्वेडोर का पार्ट है। इक्वेडोर कहां पर मौजूद है? साउथ अमेरिका में मौजूद है। पैसिफिक ओशियन को लगने वाली कंट्री है, उसी का ही पार्ट है गैलापागोस आइलैंड, जो कि अभी हाल फिलहाल में चर्चा में है। ठीक है दोस्तों, इक्वेडोर एक ऐसी कंट्री है जिसकी कैपिटल है क्विटो, और इसके साथ साथ यह वो कंट्री है जो कि पेरू करंट या फिर हम्बोल्ट करंट के इलाके में पड़ती है, जिसके चलते यहां पर भी पेरू करंट और हम्बोल्ट करंट का असर जो है वो देखने को मिलता है। और इसी का ही एक आइलैंड है, इसी का ही एक प्रोविंस है जिसका नाम है गैलापागोस आइलैंड, जो हाल फिलहाल में करंट अफेयर के अंदर चल रहा है। नेक्स्ट रहेगा स्नेक आइलैंड। स्नेक आइलैंड दोस्तों काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट आइलैंड है। यह आपके ब्लैक सी के अंदर सिचुएटेड आइलैंड है। स्नेक आइलैंड ब्लैक सी में सिचुएटेड आइलैंड।
इस आइलैंड के ऊपर रशियन एंड यूक्रेन फोर्सेस जो थी वो आपस में लड़ रही थी इस आइलैंड को कब्जा करने के लिए, जिसके चलते स्नेक आइलैंड जो है वो काफी चर्चा में रहा। हमने पिछली वीडियो के अंदर ब्लैक सी की ज्योग्राफी को पूरी अच्छे से देखा था कि किस कंट्री की बॉर्डर जो है वो ब्लैक सी के साथ लगती है। Sea of Azov, Strait of Kerch, Strait of Bosporus, Strait of Dardanelles, Sea of Marmara, Aegean Sea, इन सभी लोकेशंस को हमने पिछली वीडियो के अंदर देखा था। तो अगर आप ब्लैक सी से रिलेटेड इंफॉर्मेशन जानना चाहते हो तो आप लोकेशन वाली पहली वीडियो जाकर दोबारा देख भी सकते हैं। फिलहाल स्नेक आइलैंड यह भी ब्लैक सी का पार्ट है जो कि यूक्रेन और रशिया की वॉर के चलते फिलहाल चर्चा में है। Next is Kra isthmus. Kra isthmus जो है ये फिलहाल चर्चा में इसलिए आया क्योंकि चाइना ने प्रपोज किया एक 90 किलोमीटर लंबी कैनाल बनाने के लिए क्रा इस्थमस नाम की जगह पर। ये क्रा इस्थमस लोकेटेड कहां पर है? यह थाईलैंड का पार्ट है। यह थाईलैंड का पार्ट है। इस्थमस होता क्या है बेसिकली? इस्थमस एक पतली सी नैरो सी लैंड होती है जो कि दो लैंड मासेस को कनेक्ट करती है और दो वाटर बॉडीज को सेपरेट करती है। तो क्रा इस्थमस जो है वह थाईलैंड का पार्ट है और अभी फिलहाल चाइना ने प्रपोज किया है कि इस क्रा इस्थमस के ऊपर एक नहर बनाई जाए, जैसे कि स्यूज कनाल, जैसे कि पनामा कनाल, वैसे ही क्रा कनाल बनाने के लिए चाइना ने प्रपोजल रखा है। ये क्रा कनाल जो है ये अंडमान सी को गल्फ ऑफ थाईलैंड से कनेक्ट करने का काम करेगी, जो कि एक नया ट्रेडिंग रूट जो है वो ओपन हो जाएगा, जिसके चलते साउथ चाइना सी और बे ऑफ बंगाल के बीच में कनेक्टिविटी इंक्रीज कर जाएगी और चाइना को स्ट्रेट ऑफ मलक्का के ऊपर डिपेंडेंट नहीं रखना पड़ेगा। यहां पर स्ट्रेट ऑफ मलक्का पर ज्यादा ट्रैफिक होने के चलते शिप्स डिले हो सकती हैं आने वाले समय में, क्योंकि ट्रैफिक बढ़ता ही जा रहा है। तो चाइना एक अल्टरनेटिव रूट ढूंढ रहा है जो कि थाईलैंड के क्रा इस्थमस से होकर एक नई नहर के माध्यम से डेवलप किया जाना चाइना का प्लान है ये। ठीक है दोस्तों, आगे बढ़ते हैं। अगला मरमांस्क पोर्ट। मरमांस्क पोर्ट जो है यह रशिया का पोर्ट है, बहुत इंपॉर्टेंट पोर्ट है मरमांस्क पोर्ट। इंडिया का बहुत सारा जो एक्सपोर्ट रशिया को जाता है या रशिया से जो इंपोर्ट इंडिया की तरफ आता है वो मरमांस्क पोर्ट के थ्रू होकर आता है। मरमांस्क पोर्ट जो है यह रशिया के बिल्कुल वेस्ट में सिचुएटेड है और यह कोला पेनिनसुला पर सिचुएटेड है। ठीक है दोस्तों, कोला पेनिनसुला रशिया का पार्ट है, वहीं पर सिचुएटेड है हमारा मरमांस्क पोर्ट। ठीक है, next Chabahar port. Chabahar port Iran के अंदर मौजूद है। इंडिया जो है वह चाबहार पोर्ट को डेवलप कर रहा है ताकि इंडिया मुंबई पोर्ट या अपने वेस्टर्न कोस्ट पर मौजूद पोर्ट्स को ईरान के साथ कनेक्ट कर सके और फिर ईरान के साथ जुड़ते हुए सेंट्रल एशिया को हम कनेक्ट कर सके और इसके साथ साथ international north south transport corridor को डेवलप करने के लिए भी चाबहार पोर्ट एक बहुत बड़ा प्रोजेक्ट है। इंडिया इसकी डेवलपमेंट कर रहा है। ईरान से चाबहार पोर्ट हमने बनाने की परमिशन ली हुई है और लगातार इंडिया जो है वो चाबहार पोर्ट की डेवलपमेंट के लिए कदम उठा रहा है, खर्चा कर रहा है, प्रोजेक्ट चल रहे हैं, हमारी कई सारी कंपनीज यहाँ पर काम कर रही हैं।
यह पोर्ट जब पूरी तरीके से डेवलप हो जाएगा तो इस पोर्ट के थ्रू हम अफगानिस्तान और इस पोर्ट के थ्रू हम सेंट्रल एशिया से होते हुए यूरोप से कनेक्ट हो जाएंगे and international north south transport corridor जो है वो हमारा कामयाब हो जाएगा। नेक्स्ट, नेक्स्ट हमारा रहेगा पलाऊ। पलाऊ जो कंट्री है यह भी अभी चर्चा में है। यह कहां पर मौजूद है? यह भी ऑस्ट्रेलिया के नॉर्थ में मौजूद हमारा जो पैसिफिक ओशियन है उसका पार्ट है। फिलीपींस के ईस्ट में, ऑस्ट्रेलिया के नॉर्थ में, पपुआ न्यू गिनी के नॉर्थ में मौजूद है पलाऊ। ठीक है दोस्तों, आगे चलते हैं। नेक्स्ट रहेगी गैबोन। गैबोन जो है वह वेस्ट अफ्रीका का पार्ट है। गैबोन जो है वह वेस्ट अफ्रीका के साथ साथ एक ऐसी कंट्री है जो अटलांटिक ओशन को लगती है। इसके नॉर्थ में मौजूद है कैमरून, इसके ईस्ट में मौजूद है कोंगो। और रिसेंटली मिलिट्री ऑफिसर्स ने गैबोन के अंदर पावर सीज कर ली है, जिसके चलते तख्ता पलट हो चुका है, कूप हो चुका है और गैबोन जो है वो चर्चा में आया। गैबोन वेस्ट अफ्रीका का पार्ट है और अटलांटिक ओशन को इसकी सीमाएं लगती हैं। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट हमारा जो इंपॉर्टेंट पोर्शन है वो है north Israel Palestine boundaries. Israel Palestine boundaries, हम जानते हैं कि इजराइल और पैलेस्टाइन काफी चर्चा में है, जिसके चलते इसकी ज्योग्राफी को समझना हमारे लिए बहुत ज्यादा जरूरी है। इजराइल और गाजा या इजराइल और हमस के बीच में जंग चल रही है। तो देखो इजराइल जो है दोस्तों यह एक बहुत छोटी सी कंट्री है जिसके ईस्ट में जॉर्डन, नॉर्थ ईस्ट में सीरिया, नॉर्थ में लेबनान, साउथ वेस्ट में इजिप्ट मौजूद है। इसके साथ साथ इजराइल जो है वो मेडिटेरेनियन सी को कनेक्टेड है और थोड़ा सा पोर्शन जो है वह रेड सी के साथ भी कनेक्टेड है इजराइल का। इजराइल के वेस्ट में मौजूद है गाजा और इजराइल के ईस्ट में मौजूद है वेस्ट बैंक। उल्टा है थोड़ा सा, वेस्ट में मौजूद है गाजा और ईस्ट में मौजूद है वेस्ट बैंक। ठीक है दोस्तों, इसके साथ साथ सीरिया, जॉर्डन, इजिप्ट, लेबनान, इन सब कंट्रीज के साथ जो है वह इजराइल की बाउंड्री जो है वो लगती है। अब हमारा अगला टॉपिक रहेगा northern sea route. Northern sea route जो है यह एशिया पैसिफिक कंट्रीज के बीच में और यूरोपियन कंट्रीज के बीच में ट्रेड करने के लिए सबसे शॉर्टेस्ट रूट जो है वो डेवलप होने वाला है। इसके थ्रू हम एशियन पैसिफिक कंट्रीज को यूरोपियन कंट्रीज के साथ बहुत इजीली और बहुत कन्वीनियंटली कनेक्ट कर पाएंगे। यह रूट जो है यह आर्कटिक ओशियन से होकर गुजरेगा। जैसा कि हम जानते हैं आर्कटिक ओशियन विंटर्स के दौरान बर्फ से ढक जाता है, बिल्कुल ही बर्फ जम जाती है यहाँ पर, जिसके चलते यहाँ से शिप्स का क्रॉस करना इतना आसान नहीं है। पर जैसे जैसे क्लाइमेट चेंज हो रहा है, जैसे जैसे ग्लोबल वार्मिंग हो रही है, जो आर्कटिक ओशियन जो है वह विंटर्स के अंदर भी पूरी तरीके से सॉलिडिफाई, पूरी तरीके से यहाँ पर बर्फ नहीं जम पाती है, जिसके चलते यहाँ पर नदर्न सी रूट डेवलप करने की बात चल रही है, जो कि एक शॉर्टेस्ट शिपिंग रूट होगा, जिसके चलते फ्रेट ट्रांसपोर्टेशन यूरोप और एशिया पैसिफिक कंट्रीज के बीच में काफी आसान हो जाएगी, काफी दूरी घट जाएगी। ठीक है दोस्तों, इसके साथ साथ यह बेरेंट सी से, कारा सी से एवं बेरिंग स्ट्रेट से होकर गुजरेगा। यह सब भी आर्कटिक ओशन का ही हिस्सा है। जैसे कि बेरिंग स्ट्रेट जो है वो एशिया को यूएसए से अलग करती है, एशिया के रशिया को एवं यूएसए के अलास्कन प्रोविंस को जो बेरिंग स्ट्रेट है वो सेपरेट करती है। इसके साथ साथ Arctic ocean and Pacific ocean को कनेक्ट करने का काम भी करती है। यहाँ पर मौजूद है बेरिंग स्ट्रेट। तो अगर हमको इंडिया से नॉर्वे तक जाना होगा तो हम स्ट्रेट ऑफ मलक्का को पार करते हुए, साउथ चाइना सी को पार करते हुए, बेरिंग स्ट्रेट को पार करते हुए हम नॉर्वे तक पहुंच सकते हैं, जिसके चलते हमारे लिए एक नया ट्रेड रूट ओपन हो जाएगा। यही है नॉर्थ सी ट्रेड रूट, जो कि नॉर्थ पोल आर्कटिक ओशियन से होकर गुजरेगा, जो एशिया पैसिफिक एवं उसके साथ साथ जो यूरोपियन कंट्रीज हैं उनके बीच में दूरी कम करने का काम करेगा। ठीक है दोस्तों, तो ये थी हमारी दूसरी वीडियो जो लोकेशंस के ऊपर बेस्ड थी। करंट के करंट अफेयर के अंदर चल रही काफी इंपॉर्टेंट लोकेशंस हमने इस वीडियो के अंदर भी डिस्कस करी है। पिछली वीडियो के अंदर भी हमने काफी इंपॉर्टेंट लोकेशन डिस्कस करी थी। अगर आप इन दोनों वीडियोस में मौजूद लोकेशंस को एटलस के ऊपर अच्छे से देख लेते हैं और उनके आसपास की पेरिफेरल इंफॉर्मेशन भी गेन कर लेते हैं, तो आप HCS 2024 में होने वाले प्रीलिम्स एग्जाम में मौजूद जो location based map based question होंगे उनको काफी आसानी से सोल्व करने की क्षमता बढ़ा पाएंगे। तो मैं आशा करता हूं कि आप इस वीडियो को देखने के बाद अपने लेवल के ऊपर भी अपनी एटलस का इस्तेमाल करते हुए इन सभी लोकेशंस को काफी गहन रूप से अध्ययन करेंगे। तो दोस्तों, नेक्स्ट वीडियो में आपके लिए कुछ और करंट अफेयर से रिलेटेड लेकर आने वाला हूं, तो जुड़िए रहिएगा। अगर आपको यह वीडियो अच्छी लगी हो तो आप कृपया करके लाइक और कमेंट के माध्यम से हमें बताइएगा। धन्यवाद।